हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? तो आज अपन अपना जो ये है, ये फोर्थ लेक्चर है आपका Ray Optics का, है ना, Ray Optics not light, Ray Optics का अपना ये फोर्थ लेक्चर है। आज अपन पढ़ेंगे एप्लीकेशंस ऑफ टीआईआर और आगे की चीजें पढ़ेंगे, refraction through curve surface, lens और ये सारी चीजें पढ़ेंगे, प्रिज्म अगर हो पाया तो देखेंगे, है ना। तो अपन ने क्या देखा था लास्ट क्लास में टीआईआर में कि जब भी लाइट डेंसर से रेयरर में जाती है तो ही खाली टीआईआर होता है। टीआईआर के लिए मेन दो कंडीशंस थी, अगर आप लोगों को पता होगा, है ना। एक second, why this is not working? हाँ, तो अपन ने टीआईआर देखा था। टीआईआर कब होता है? जब भी लाइट डेंसर से रेयरर जाती है, सिर्फ तभी होता है टीआईआर। और टीआईआर के लिए सबसे बड़ी कंडीशन क्या है? दो कंडीशन है। सबसे फर्स्ट कंडीशन ये है कि लाइट डेंसर से रेयरर में जानी चाहिए, और दूसरी कंडीशन ये है कि एंगल ऑफ इंसिडेंस जो है वो आपका क्रिटिकल एंगल से ज्यादा होना चाहिए। और क्रिटिकल एंगल क्या होता है आपका? Sine inverse one by N, one by N, या फिर आप ऐसे बोल सकते हो एन साइन इनवर्स एन, जहाँ रिफ्लेक्शन के बाद लाइट जा रही है, या N of rarer upon N of denser, आप ये भी बोल सकते हो, ठीक है, N of rarer upon N of denser. क्योंकि खुद सोचो, अब आप ऐसा क्यों बोल रहे हैं अपन कि भैया लाइट हमेशा जब डेंसर से रेयरर में जाएगी तभी होगा, क्योंकि सोचो अगर रेयरर से डेंसर जाएगी तो साइन इनवर्स की वैल्यू वन से ज्यादा आ जाएगी, जो पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो ये दो कंडीशन हमेशा याद रहेगी। टीआईआर की कंडीशन कब होता है टीआईआर? जब भी लाइट डेंसर से रेयरर जाती है, और दूसरा angle of incidence critical angle से ज्यादा होता है तब। नेक्स्ट है टीआईआर, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का एप्लीकेशन। तो सबसे पहला एप्लीकेशन है मिराज। आपने देखा होगा जब भी आप गर्मी में रोड में जाते हो तो रोड में आगे एकदम पानी पानी टाइप दिखता है, फिर आगे जाते हो तो अरे भाई है ही नहीं पानी यहाँ तो। तो वो क्यों होता है? वो होता है mirage formation. Mirage formation TIR के कारण, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। अच्छा, आपने एक बार और देखी होगी, जब बहुत चौड़ी चौड़ी क्लास होती है तो बोर्ड में लिखा हुआ कुछ दिखता नहीं है, जो सबसे आगे बेंच में बैठता है साइड में, है ना, वो भी क्यों होता है? ड्यू टू टीआईआर। उसको रिफ्लेक्शन लगने लग जाता है, मतलब उसमें उधर का कुछ चीज दिखने लग जाता है बोर्ड में। नॉर्मल ब्लैक बोर्ड हो चाहे कैसा भी बोर्ड हो, है ना। आ, जैसे बहुत चौड़ा बोर्ड है और आ, सबसे फर्स्ट रो में बैठा है कोई और एकदम कोने में, तो उसके लिए एंगल बहुत ज्यादा हो जाएगा। मान लो ये बोर्ड है, है ना, और कोई एकदम यहाँ पर ऐसे कोई बैठा है, तो यहाँ वाले के लिए तो ये एंगल एंगल ऑफ इंसिडेंस बहुत ज्यादा हो गया। बात समझ में आया? तो एक्चुअल में होता क्या है, उस समय जितनी भी रेज आती है ना वो टीआईआर कर जाती है इस एंगल पे, तो पूरा बोर्ड चमकने लग जाता है पूरा, तो आपको कुछ भी बोर्ड में दिखाई नहीं देखता देता है। वो भी क्या है? एप्लीकेशन ऑफ टीआईआर, ठीक है, मिराज फॉर्मेशन। रोड में, डेजर्ट में आपको ये चीजें देखने को मिलती हैं, है ना।
रोड में आप दूर से देखोगे तो क्या होता है, रोड गर्म हो जाता है, गर्म होने के कारण उसके ऊपर की हवा क्या हो जाती है, गर्म, तो उसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। तो रेज जब आती है, जैसे मान लो ये रोड है, यहाँ पर, अब यहाँ पर कोई पेड़ है, यहाँ से जो रेज आ रही है वो बेंड होने लग जाती है। एक्चुअल में इतना पास से नहीं, जो दूर से रेज आ रही है वो देखो, देखो यहाँ पर बता रहा हूं मैं आपको, मान लो ये रोड है, आप दूर से देखते हो तब आपको रोड में पानी पानी दिखाई देता है, पास जाते हो तो गायब। जैसे लंबा रोड है, एकदम खाली रोड है ना, और आप गर्मी के टाइम में, दिन के टाइम में गाड़ी में बैठ के जा रहे हो तो आपको दूर में क्या दिखाई देगा, पानी। रोड में कभी देखे हो? कभी देखना आप गर्मी में कभी रोड में लंबे सफर में जा, जाओगे तो सामने देखना आपको ऐसा लगेगा कि पानी है, रिफ्लेक्शन लगेगा। और पानी क्यों, अपना दिमाग उसको पानी क्यों एज्यूम कर ले रहा है, क्योंकि अपन को मालूम है भाई पानी में रिफ्लेक्शन होता है, तो एक्चुअल में आपको रोड में रिफ्लेक्शन दिखाई देगा, रिफ्लेक्शन दिखाई देगा तो आपके दिमाग को लगेगा कि क्या है वहां पर, पानी। अब होता क्यों है, जैसे आप, गा, गाड़ी से आ रहे हो एकदम दूर से, तो अगर बहुत दूर पेड़ है तो यहाँ से जो रेज आ रही है ये एंगल एकदम कम, मतलब एंगल ऑफ इंसिडेंस एकदम ज्यादा, तो ये रेज जो है यहाँ पर की हवा क्या हो गई है, गर्म, तो ये ऐसे बेंड होकर के ऐसे आ जाती है आपकी आंखों में, तो आपको रिफ्लेक्शन, वो पेड़ ऐसे यहाँ पर जमीन में दिखाई देने लग जाएगा, तो आपको लगेगा कि पानी है, और इसी को बोलते हैं मिराज फॉर्मेशन। दूसरा है डायमंड। डायमंड देखे हो, डायमंड इतना चमकता क्यों है, क्योंकि उसके अंदर एक बार लाइट जाती है तो क्या होती है, TIR, total internal reflection हो रहा है, जिसके कारण वो मल्टीपल टाइम रिफ्लेक्ट हो जाती है ना अंदर ही अंदर, तो उस कारण से उसकी एकदम चमक बढ़ जाती है। तीसरा प्रिज्म। अब प्रिज्म को यूज करके आप बहुत सारी चीजें कर सकते हो। इस प्रिज्म मेन आपको याद रखना है, प्रिज्म एप्लीकेशन तो वैसे आपको चारों ही याद रखने हैं। प्रिज्म में क्या याद रखना है, प्रिज्म को आप यूज करके आप लाइट को 90 डिग्री बेंड कर सकते हो, 180 डिग्री बेंड कर सकते हो, इन्वर्ट कर सकते हो। ठीक है, क्या क्या कर सकते हो, 90 डिग्री में बेंड, 180 डिग्री में बेंड और इन्वर्ट। कैसे होता है ये तीनों मैं यहाँ पर आपको डायग्राम बना देता हूं अच्छे से। ठीक है, टीआईआर लिख लेना तीनों चारों, मिराज, डायमंड, प्रिज्म और ऑप्टिकल फाइबर। एनसीईआरटी के हिसाब से चल रहा है, मैं फिर से बता दूं जो भी इसको लाइव देख रहे हैं, ये जो पूरा लेक्चर चल रहा है सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी के ऊपर चल रहा है, कुछ भी एक्स्ट्रा अपन ज्यादा नहीं पढ़ेंगे, थोड़ा बहुत हो सकता है। अब देखो प्रिज्म को यूज करके, ये प्रिज्म है, अगर यहां से लाइट आएगी तो 90 डिग्री है तो सीधा सीधा चल जाएगी, क्योंकि एंगल आई जीरो तो एंगल are भी जीरो, सीधा सीधा चली गई आगे। अब यहां पर रिफ्लेक्ट होकर के ये कौन सा एंगल लेंगे, 45 डिग्री वाला आइसोसेलेस प्रिज्म लेंगे। कौन सा प्रिज्म लेंगे, isosceles right angle prism, right angle isosceles prism. तो अब यहां पर लाइट आई और हाँ ये जो एंगल है ये एंगल क्या हो जाएगा, क्रिटिकल एंगल से ज्यादा। इस हिसाब से अपन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अगर लेंगे कि वो जो एंगल है 45 डिग्री वो क्रिटिकल एंगल से ज्यादा हो जाए, मतलब क्रिटिकल एंगल इसका 45 से कम हो, तो लाइट अंदर ही अंदर रिफ्लेक्ट हो जाएगी पूरा। 45 में आई तो 45 में इधर, ये भी 45 तो ये भी 45, ये 45 तो ये भी 45, सारे एंगल 45 हो जाएंगे यहाँ पर पूरे। तो ये लाइट आई यहाँ से और टकरा के इधर चली गई, 90 डिग्री मुड़ गई और बिल्कुल भी रिफ्लेक्ट नहीं होगी, पूरी हंड्रेड परसेंट लाइट क्या हो जाएगी, रिफ्लेक्ट, और 90 डिग्री में बेंड हो गई। तो 90 डिग्री में बेंड करने के लिए भी अपन क्या यूज करते हैं, प्रिज्म। और कौन सा इफेक्ट उसमें यूज करते हैं, total internal reflection. Total internal reflection को यूज करके प्रिज्म में अपन लाइट को 90 डिग्री में बेंड करते हैं। दूसरा 180 डिग्री में अगर बेंड करना है तो लाइट अब इस सरफेस से आएगी, इस सरफेस से आई स्ट्रेट, टकरा के 90 डिग्री मुड़ी, फिर टकरा के 90 डिग्री, पूरी 180 डिग्री मुड़ गई लाइट और बिल्कुल भी लॉस नहीं हुआ। तो प्रिज्म को यूज करते हैं। कई बार ऐसा होता है ना, कई ऑप्टिकल डिवाइसेस होते हैं जिसमें लाइट को मोड़ना रहता है 90 डिग्री 180 डिग्री, तो वहां पर क्या यूज किया जाता है, प्रिज्म। ये रियलिटी में एप्लीकेशन है प्रिज्म का, ठीक है, टीआईआर का, कि इसको प्रिज्म के, के थ्रू यूज किया जाता है। लाइट को जब भी 90 डिग्री मोड़ना है, 180 डिग्री मोड़ना है, तो इसको यूज किया जाता है, ठीक है। अब एक और क्या है इसका, इन्वर्ट। किसी भी इमेज को इन्वर्ट करना है बिना उसकी साइज को चेंज करे तो भी क्या यूज किया जाता है, प्रिज्म। कैसे, मतलब ऐसा लंबा सा प्रिज्म है, यहाँ पर मैं ऐसा एक पार्ट बना देता हूँ, ये पूरा प्रिज्म का पार्ट है, है ना। मान लो यहाँ से दो रेज आई तो ये रिफ्लेक्ट होगी, ये रिफ्लेक्ट होके ऊपर चल जाएगी और ये नीचे। तो जो ऊपर वाली रेज थी ए, वो नीचे आ गई और जो नीचे वाली रे थी वो ऊपर आ गई। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपको, यहाँ पर टीआईआर हुआ ना, देखो यहाँ रिफ्रैक्शन हुआ, यहाँ टीआईआर, यहाँ क्या हुआ, रिफ्रैक्शन। तो यहाँ पर लाइट क्या हो गई, इन्वर्ट, जो ऑब्जेक्ट था उसकी इमेज क्या हो गई, इन्वर्ट, और भी बिना किसी लॉस के, बिना कोई भी मैग्निफिकेशन के। बात समझ में आई? तो ये तीन काम है प्रिज्म को यूज करके। और हाँ, ये तीनों के लिए कौन सा प्रिज्म यूज करते हैं, राइट एंगल आइसोसेलेस प्रिज्म। कौन सा प्रिज्म यूज करते हैं, right angle isosceles prism. Isosceles triangle रहता है, ये दोनों साइड्स इक्वल होती हैं, ये दोनों साइड इक्वल होगी तो ये दोनों एंगल इक्वल 45 डिग्री हो जाएगा, और ये एक एंगल क्या होता है, 90 डिग्री, ठीक है। तो कौन सा प्रिज्म जो टीआईआर के एप्लीकेशन के लिए प्रिज्म यूज करते हैं, तो कौन सा प्रिज्म यूज करते हैं, राइट एंगल आइसोसेलेस प्रिज्म। ये चीज नोट डाउन कर लेना, नोट डाउन कर लेना कि कौन सा प्रिज्म लेते हैं अपन, right angle isosceles prism use किया जाता है। और ये तीनों डायग्राम इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी में है, तीनों डायग्राम बना लेना, ठीक है। 190 डिग्री में बेंड करने के लिए, 180 डिग्री में बेंड करने के लिए और इन्वर्ट करने के लिए, तीनों चीजें। नेक्स्ट है optical fibres. Next is optical fibre. चलो बढ़ाऊं आगे।
हंड्रेड डिग्री पे
हंड्रेड परसेंट है रिफ्लेक्शन।
यार तो
चलो आगे बढ़े। ऑप्टिकल फाइबर, ऑप्टिकल फाइबर के थ्रू आज आप इंटरनेट यूज कर पाते हो। आपको पता है पूरा का पूरा वर्ल्ड, एक कंट्री दूसरे कंट्री से ऑप्टिकल फाइबर से जुड़ी हुई है। बालों से भी पतला होता है ऑप्टिकल फाइबर। यहाँ पर भी आप अभी जो इंटरनेट यूज कर रहे हैं, इतना फास्ट इंटरनेट यूज कर पा रहे हैं ड्यू टू ऑप्टिकल फाइबर। यहाँ कोचिंग में भी अभी यहाँ पर जो ऑप्टिक इंटरनेट कनेक्शन है वो किसके थ्रू आ रखा है, ऑप्टिकल फाइबर। एक बड़ा सा वायर दिखेगा आपको, इससे मोटा वायर दिखेगा काला कलर का, उसके अंदर होता है पतले पतले चार वायर, और उसको भी छीलोगे तो एकदम बाल से भी पतला फाइबर का बना हुआ था, एकदम पतला सा तार, वो खाली ट्रांसपेरेंट होता है और उसके अंदर लाइट की रफ्तार से सिग्नल्स जाते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स जो होती हैं वो ट्रैवल करती हैं और पूरा वर्ल्ड। अब मान लो आपने कोई, आप फेसबुक ओपन कर रहे हो, फेसबुक में आपने कोई डाटा क्लिक किया, आपने कोई प्रोफाइल अपनी ओपन करनी चाहिए, अब वो डाटा कहाँ स्टोर है, अमेरिका में। तो इंडिया के सर्वर से अमेरिका के सर्वर तक जो ये डाटा आ रहा है जा रहा है, कितना फास्ट आ रहा है, आपने क्लिक करी तुरंत आपके सामने खुल गई। तो ये जो डाटा आ रहा है जा रहा है, ये किसके कारण आ पा रहा है, ऑप्टिकल फाइबर। तो ऑप्टिकल फाइबर्स पतले पतले फाइबर्स होते हैं, एकदम पतले फाइबर, उनको मैं बड़ा बना रहा हूं। अब यहां पर होता क्या है, एक बार यहां से लाइट को, अगर लाइट के सिग्नल्स जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं, ये सिग्नल्स को अगर अपन यहां पर फेंक भेज दें तो ये एंगल तो ऑब्वियसली क्रिटिकल एंगल से ज्यादा होगा, तो लाइट क्या करेगी, रिफ्लेक्ट। फिर यहां से फिर लाइट क्या करेगी, रिफ्लेक्ट। तो लाइट इस ऑप्टिकल फाइबर के अंदर किस स्पीड से जाएगी, लाइट की रफ्तार से, तीन लाख किलोमीटर पर सेकेंड, मतलब एक सेकेंड में तीन लाख किलोमीटर, समझ रहे हो। तो इसीलिए इतना फास्ट इंटरनेट जो आप यूज कर पा रहे हो पूरे वर्ल्ड के बीच में, हर एक कंट्री और दूसरे कंट्री के बीच में ये ऑप्टिकल फाइबर्स बिछाए गए हैं, इसी को बोलते हैं इंटरनेट। जो नेट है ना वो इंटरनेट, ये ऑप्टिकल फाइबर्स को सोच रहे हो पूरा एक कंट्री से दूसरे कंट्री कितना पैसा लगा होगा, कौन बिछाया होगा, कितने, और फिर उनको सेफ्टी के लिए भी ऐसा थोड़ी एक वायर खाली बिछा दी हो गया, ये कुछ आया टूट गया, उसकी सेफ्टी भी तो इंपॉर्टेंट होगी। फिर मेंटेनेंस, सोचो पूरे वर्ल्ड को, पूरे एक एक कंट्री को जोड़ा गया है ऑप्टिकल फाइबर से। तो इसका लास्ट यूज है और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यूज है ऑप्टिकल फाइबर। अभी आपने देखा होगा पूरा ऑप्टिकल फाइबर बिछा है यहाँ जियो का पूरे Surajpur में, है ना, तो वो ताकि आपको फास्ट से फास्ट इंटरनेट प्रोवाइड किया जा सके, लाइट की रफ्तार से सिग्नल्स ट्रैवल करेंगे, इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स इतने फास्ट ट्रैवल नहीं करते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़े।
ऑप्टिकल फाइबर में लिखे क्या हम लोग
ऑप्टिकल फाइबर में क्या लिख सकते हो, ज्यादा डिटेल में तो कुछ दिया नहीं है, बाकी एनसीईआरटी एक बार रीड कर लेना। आगे बढ़ते हैं, refraction at spherical surface.
diamond
Next क्या है, रिफ्रैक्शन एट स्फेरिकल सरफेस। अब कोई एक स्फेरिकल सरफेस है, मान लो एक पानी की बूंद, ठीक है, पानी की बूंद आपने एक ऑब्जेक्ट किसी सरफेस के ऊपर लगा दी, तो ऐसे कर्व सरफेस है और उस बूंद के नीचे मान लो कोई डॉट था, तो अब उसकी इमेज कहाँ बनेगी, है ना। या मान लो भैया बड़ा सा कोई एक टंकी है, उसका सरफेस कैसा है, कर्व्ड, पानी का टंकी है उसका सरफेस है कर्व्ड, तो इमेजेस बनेगी, ऑब्जेक्ट कहीं होगा तो कर्व्ड इमेजेस हैं, तो रेज मुड़ेंगी, रेज मुड़ेंगी तो हो सकता है कहीं जाकर के मिले, तो इमेज बनेगी। तो इमेज अपन को फॉर्मेशन करना है। तो देखो एक बात तो अपन को मालूम है, मान लो ये कर्व्ड सरफेस है, ठीक है, इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर है आर, यहाँ अंदर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू टू बोल रहा हूं, बाहर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन। मान लो यहाँ पर ऑब्जेक्ट है, तो एक रे जो सीधी जाएगी तो सीधी सीधी चल जाएगी, और मान लो ये जो दूसरी रे है वो गई और ऐसे मुड़ के यहाँ आ गई, तो यहाँ इमेज बनेगी। इतनी नहीं मुड़ पाई, थोड़ी सी मुड़ेगी तो इमेज कहीं यहाँ बन जाएगी, कहीं पर भी मिलेगी। एक बार के लिए मैं बना रहा हूं कि मान लो ऑब्जेक्ट यहाँ है, रेडियस ऑफ कर्वेचर आ रहा है और इमेज यहाँ पर बन रही है, तो ये सरफेस में टीआईआर होगा, टीआईआर बोल रहा हूं सॉरी, रिफ्रैक्शन होगा, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस हो जाएगा, ये एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, यस और नो, स्नेल्स लॉ यहां पर फॉलो होगा, ठीक है। चलो, और ये जो नॉर्मल है ये जहां पर मिल रहा है ये रेडियस ऑफ कर्वेचर आर, ठीक है। अब अपन को डेरिवेशन करना है, फॉर्मूला निकालना है इसका, ठीक है, कि अगर ऑब्जेक्ट you दूरी में, ऑब्जेक्ट की दूरी को यू बोलते हैं अपन और इमेज की दूरी को वी, और ये रेडियस ऑफ कर्वेचर आर, ठीक है, यू वी आर के बीच में अपन को रिश्ता निकालना है, निकाले। अब देखो कितना इजी है, पहले लिखो मत, पहले सुन लो, पहले पूरा सुन लो फिर नोट्स बनाना, नहीं तो बिखर जाएंगे सारे के सारे कॉन्सेप्ट, है ना। अब देखो सबसे पहले इसको अल्फा बोल दूं, है ना, और इसको बीटा और इसको गामा, ठीक है क्या, हाँ ठीक है, इसको अल्फा, इसको बीटा, इसको गामा। तो एक बात बताओ, सबसे पहले ये ट्रायंगल की प्रॉपर्टी याद है, exterior angle equal to sum of interior opposite angle. तो देखो आई की वैल्यू हो जाएगी अल्फा प्लस बीटा, ये ट्रायंगल में ये एक्सटीरियर एंगल हो गया, इसकी प्रॉपर्टी वही, exterior angle is equal to sum of interior opposite angle, ठीक है, exterior angle is equal to sum of interior opposite angle. Same वैसे ही, सेम वही प्रॉपर्टी से अपन लिख सकते हैं, beta is equal to R plus gamma, beta is equal to R plus gamma. देखो ये ट्रायंगल में ये एक्सटीरियर एंगल हो गया, तो beta is equal to R plus gamma लिख सकते हैं। चलो भैया, अब आई की वैल्यू आ गई, आर की वैल्यू आ गई, बीटा प्लस गामा। अब आई और आर के बीच में एक और रिश्ता है, यस और नो, यहां निकालते हैं। अच्छा वैसे तो यहीं पर बनाना था मेरे को, यहां पर फिर से बना देता हूं फटाक से मैं एक बार।
छोटा
ये इमेज आई, ये ऑब्जेक्ट ओ है ना, हाँ, एक सेकंड, यहाँ पर ये नॉर्मल बोल दे रहा हूँ, यहाँ पर आके मिली ये इमेज, ये आर, ये वी, ये यू, ठीक है। इधर देखो, इसको मैं बोला था अल्फा, ये एंगल आई, ये नॉर्मल है, ये इंसिडेंट रे, ये रिफ्लेक्टेड रे, ठीक है, ये आर। तो यहाँ स्नेल्स लॉ यहाँ का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू टू, यहाँ का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन, है ना। सबसे पहले तो applying Snell's law, Snell's law लगा रहा हूं, रिफ्रैक्शन हो रहा है, रिफ्रैक्शन हो रहा है तो अप्लाइंग, अप्लाइंग स्नेल्स लॉ। सबसे पहले क्या कर रहे हैं, applying Snell's law. Snell's law लगाएंगे तो क्या आएगा, mu one sine i is equal to mu two sine r. Now we are talking about paraxial rays, so all angles are very small, all angles are small, सारे एंगल्स क्या हैं, स्मॉल। तो मैं क्या लिख सकता हूं, म्यू, यहां लिख देता हूं, फिर क्या कर सकते हैं अपन, sine i is equal to tan i is equal to I लिख सकता हूं, लिख सकता हूं, because all angles are small. तो क्या आ जाएगा, mu one I is equal to mu two R. एक इक्वेशन ये बन गई, इक्वेशन वन। लिखो मत अभी, पहले देखो पूरा पूरा देखो अच्छे से। अब वापस से फिर वही अल्फा बीटा और गामा। तो वैसे आप लोग इज्जत से लिखोगे तो पूरा लिखना, नाम देना हर पॉइंट्स को, है ना, in triangle this, in triangle this, ठीक है, नाम दे ही देता हूं। चलो इसको ओ तो दिया हुआ है ही, इसको आर दे देता हूं, मान लो ये आई है ना, इस पॉइंट को नाम दे देते हैं पी, ठीक है क्या। तो in triangle, in triangle O P R दिख रहा है, इन ट्रायंगल ओ पी आर क्या लिख सकता हूं मैं, I is equal to alpha plus beta, और रीजन वही लिखोगे, exterior angle is equal to sum of interior opposite angle, ठीक है। Same in triangle P R I, in triangle P R I दिख रहा है वहां पर, पी आर आई एंगल में क्या हो जाएगा, beta is equal to R, beta is equal to R plus gamma, same reason हो जाएगा,
Yes sir. हाँ।
ठीक है, सेम रीजन। तो अब यहां से आर की वैल्यू कितने आ जाएगी, beta plus gamma, putting
Beta
Beta minus gamma, sorry beta minus gamma.
minus
Now putting value of I and R in equation 1, लिख देता हूं, putting value of I and R in equation 1 कर दूं तो क्या आ जाएगा, म्यू वन इंटू आई की जगह क्या लिख सकता हूं, alpha plus beta is equal to mu two into R की जगह क्या लिख सकता हूं, बीटा माइनस गामा। हो गया। नाउ ऑल एंगल्स छोटे हैं तो alpha can be written as tan alpha, और टेन अल्फा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टेन अल्फा की वैल्यू हो जाएगी, मान लो ये लेंथ बोल रहा हूं मैं कुछ, ठीक है, ये पॉइंट, ये पॉइंट और ये पॉइंट लगभग अपन सेम मानेंगे क्योंकि अपन पैरेक्सियल रेस की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट को कुछ मान ले रहा हूं, ये P है, इसको Q मान ले रहा हूं, मान लू तो PQ by OQ लिखूंगा, PQ by OQ। Tan alpha, tan alpha क्या होता है, P by B, तो P, P, PQ by OQ, OQ, ठीक है। सेम बीटा को मैं क्या लिख सकता हूं, टेन बीटा, और क्यों लिख सकता हूं, because all angles are small, तो बीटा को मैं लिख सकता हूं टेन बीटा, और टेन बीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, tan beta P by B, तो P Q by Q R, P Q by equal to equal to P Q by Q R, ठीक है। सेम वैसे गामा को मैं लिख सकता हूं टेन गामा, और टेन गामा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, P Q by Q I, P Q by Q I. अब आपको मालूम है P Q, P Q sorry O Q is equal to R, sorry O Q is equal to U, O Q क्या है आपका यू, क्यू आर क्या है आपका आर, और क्यू आई क्या है आपका वी।
हाँ।
पुट कर दूं, ओ क्यू क्या, क्या है आपका यू, क्यू आर क्या है आपका आर, और क्यू आई क्या है आपका वी।
अभी
वी पुट कर दूं सारी की सारी चीजें, ये वी है ना, क्यू आई क्या है आपका वी, इमेज की पोजीशन वी, तो सारी की सारी वैल्यूज को यहां पर पुट कर दूं,
हाँ क्यू आई। हाँ।
साइन के साथ करो बिना साइन?
साइन बाद में पुट करेंगे, अभी साइन के साथ पुट नहीं कर रहा हूं। देखो इधर की तो सारी चीज पॉजिटिव है, बस यू को नेगेटिव पुट करेंगे लास्ट में, सारी चीज पॉजिटिव है, बस यू को क्या कर देंगे नेगेटिव लास्ट में। अब यहां पर वैल्यू पुट करूं सारी, तो म्यू वन अल्फा की जगह क्या पुट कर सकता हूं, P Q by U plus beta की जगह क्या पुट कर सकता हूं, P Q by R is equal to mu two, beta की जगह क्या पुट कर सकता हूं, P Q by R minus gamma की जगह क्या पुट कर सकता हूं, P Q by V.
By R.
P Q P Q common निकल के कट जाएगा पूरा का पूरा, ठीक है।
हाँ।
यहां तक लिखो, फिर आगे आगे लिखूं और जल्दी से लिखो।
पीछे पीछे
पीछे वाले में क्या किए, वापस तो किए स्टार्टिंग से, इसमें
देखें इसको। हाँ ये सब हो
फिर इसको वापस बनाना
वापस तो बनाया हूं पूरा, जल्दी से।
चलो आगे जल्दी से करें, लिख लिए।
गामा
इसको तो अभी तो डालो नहीं।
हम्म
हाँ।
चलो अब जगह तो है नहीं ज्यादा, पीछे वाले स्लाइड में ले आते हैं इसको, बल्कि
दिखा के नहीं दिया क्या?
नहीं एक और पेज नहीं दिया मैं।
दो दो पेज दिए।
चलो अब यहाँ ले आते हैं उसको, यहाँ पर भी मिटा देते हैं थोड़ा सा। हाँ इधर देखो, अब यहाँ से लेके आते हैं इसको, mu one by U plus mu one by R, mu one by U plus mu one by R is equal to क्या लिखा है, mu two by R, mu two by R minus mu two by V.
R R R U two by V
अब सारे आर वाले टर्म को
एक साइड
हाँ एक साइड कर देते हैं, ठीक है, कर दो। और इसको इधर ले आऊं तो mu one by U plus mu two by V is equal to mu two minus mu one by R, ठीक है, उधर ले जाके कॉमन निकाल लिया। अब अभी तक अपन ने सारा फॉर्मूला पूरा का पूरा वैल्यू पुट किया, बस एक बात बताओ, v और r अपन ने उधर लिया था और u अपन ने इधर लिया था, तो उस कारण से कुछ एरर आया, तो अपन ने इसलिए क्या कर रहे हैं, u की वैल्यू क्या पुट करते रहे हैं, माइनस। अब जो फॉर्मूला आएगा ये यूनिवर्सल हो गया, मतलब अब आपका ऑब्जेक्ट कहीं पर भी हो आप उसके हिसाब से वैल्यू पुट करो और आपका आंसर हमेशा क्या आएगा, सही। तो आपका ऑब्जेक्ट इधर है और इमेज और आर उधर है, इस कारण से मैं u की वैल्यू क्या पुट कर दे रहा हूं, माइनस। तो ऐसे याद रखना, mu two by V minus mu one by U is equal to mu two minus mu one by R. ये इस टाइप से आप इसको याद रखना। ये फॉर्मूला हो गया रिफ्रैक्शन एट कर्व्ड सरफेस का, ठीक है। देखो मैं फिर से बता रहा हूं क्या करना है, कुछ नहीं, ये रिफ्रैक्शन हुआ, यहां से रे गई, यहां गई, ये आर, ठीक है, ये ओ, ये आई, ये यू, ये वी, ये आर, ये आई, ये आर। तो म्यू वन साइन आई, तो mu one I is equal to mu two R. फिर ये अल्फा, ये बीटा, ये गामा, तो alpha is I is equal to alpha plus beta, तो आई के जगह लिख दिए alpha plus beta is equal to mu two. R के जगह क्या लिख दिए, बीटा क्या हो गया, आर प्लस गामा, तो आर के जगह क्या लिख दिए, गामा माइनस बीटा। क्या पुट कर दिए, गामा माइनस बीटा, सही है ना। R plus gamma is equal to beta, तो आर की value beta minus gamma, beta minus gamma, ठीक है, क्लियर, पक्का। चलो बस आप वैल्यू पुट कर दिए, अल्फा के जगह क्या पुट कर दिए, ये लेंथ, इस लेंथ को एक बार कुछ भी मान लूं, z, z by U, alpha की जगह क्या पुट कर दिए, z by you, beta की जगह क्या पुट कर दिए, z by R, z by R, ठीक है, is equal to mu two, beta की जगह फिर क्या पुट कर दिए, z by are, और गामा की जगह क्या पुट कर दिए, गामा की जगह z by V, z by V, sorry, हाँ अच्छा वो गायब हो गया जो लिख रहा था, समझ में आया। खाली दो फॉर्मूले हैं, सबसे पहला mu one I is equal to mu two R, और दूसरा सिर्फ अल्फा बीटा और gamma, alpha is equal to I, I is equal to alpha plus beta और beta is equal to R plus gamma. बस वैल्यू पुट करनी है, अल्फा के जगह टेन अल्फा, बीटा के जगह टेन बीटा, गामा के जगह टेन गामा। इजी है डेरिवेशन, कोई ज्यादा टफ नहीं है, बस एक बार या दो बार खुद से करके देख लोगे तो बहुत ज्यादा इजी हो जाएगा, याद हो जाएगा पूरा डेरिवेशन, ठीक है क्या। तो ये हो गया पूरा का पूरा डेरिवेशन। चलो क्वेश्चन, चलो, a light from a point source in air falls on the spherical glass surface n equal to 1.5 and radius of curvature 20. The distance of the light source from the glass surface is 100 centimeter. What is the position of the image formed? देखो एक ग्लास सरफेस है इधर पूरा, है ना, एयर से आ रहा है तो यहाँ का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1 मान लू, म्यू वन की वैल्यू 1, यहाँ की म्यू टू की वैल्यू 1.5, इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर कितना है 20, यहां से जो लाइट सोर्स है मतलब ऑब्जेक्ट है वो कितना दूर है 100, ठीक है, यू की वैल्यू है 100।
US off.
आपको क्या बताना है, इमेज कहां पर बनेगी। तो सिंपल, जहां इमेज बन रही है वहां का refractive index mu two by V minus one by U, minus के साथ साइन के साथ, mu two by V minus mu one by U is equal to mu one minus mu two by R, और आर प्लस है। A light from a point source in air falls on the spherical glass surface. Spherical बोला है ना पूरा, हाँ तो अपन आर पॉजिटिव पॉजिटिव लेंगे कि स्फेरिकल है, अंदर जा रहा है उसके, ठीक है, तो प्लस बस वैल्यू पुट कर दो, ये माइनस इंटू माइनस प्लस हो गया, 1.5 by V plus 1 by hundred is equal to point five मतलब 1 by two, 1 by forty, इसको उधर ले जाओ और सॉल्व कर लो, ठीक है, फॉर्मूला याद होना चाहिए बस। आगे नेक्स्ट लेंस। अब नेक्स्ट क्या है आपका लेंस। लेंस क्या है? कोई भी पीस ऑफ ट्रांसपेरेंट मटेरियल, जैसे ये ये भी लेंस है, तो लेंस क्या है? Piece of transparent material. Transparent material का एक टुकड़ा जिसका कम से कम एक सरफेस कैसा हो, स्फेरिकल, कैसा हो, तो उसको बोलते हैं स्फेरिकल लेंस।
स्फेरिकल।
क्या बोलते हैं? Spherical lens. सिंपल सी डेफिनेशन है, लिख लो जल्दी से लिख लो। चलो आगे बढ़े। रूल्स फॉर रे डायग्राम, है ना, अब कुछ रूल्स देख लेते हैं रे डायग्राम के लिए, और एनसीईआरटी में दिया है इसीलिए, ठीक है, बाकी तो अपन फॉर्मूला लगाएंगे जो भी क्वेश्चन आएगा उसमें। अब देखो तीन रूल्स है रे डायग्राम के, जैसे कोई भी लेंस है, अच्छा ये रूल्स फॉर रे डायग्राम से पहले टाइप्स ऑफ लेंस है ना, बहुत सारे टाइप के लेंस होते हैं। क्या ये लेंस है स्फेरिकल लेंस है? क्या ये स्फेरिकल लेंस है? क्या स्फेरिकल लेंस है? क्या ये स्फेरिकल लेंस है? क्या ये स्फेरिकल लेंस है? क्या ये स्फेरिकल लेंस है। क्या ये सारे स्फेरिकल लेंस हैं? यस। अपन ने क्या बोला था स्फेरिकल लेंस कि पीस ऑफ ट्रांसपेरेंट मटेरियल जिसका कम से कम एक सरफेस स्फेरिकल हो, ठीक है, लेकिन इसका दोनों सरफेस स्फेरिकल है और बाहर की तरफ कर्व्ड है, है ना, तो इसको बोलते हैं कॉन्वेक्स। क्या बोलते हैं? कॉन्वेक्स। बीच से मोटा होता है, कोने से पतला, ठीक है। ये देखो, ये बीच से पतला कोने से मोटा, दोनों की तरफ अंदर की तरफ कर्व्ड है, ये होता है कॉनकेव, लेकिन दोनों साइड कॉनकेव है, इसलिए इसको बाई कॉनकेव बोलते हैं, जिसको नॉर्मल कॉनकेव भी बोलते हैं। कॉनकेव बोलो या बाई कॉनकेव, इसको भी बाई कॉन्वेक्स बोलो या नॉर्मल कॉन्वेक्स। ये प्लेनो, एक प्लेन है, प्लेनो कॉन्वेक्स, प्लेनो कॉन्वेक्स, ये क्या हो गया?
Convex plane concave concave
प्लेनो, सॉरी ये दोनों तो सेम ही बना दिया, प्लेनो कॉन्वेक्स ही है ये। प्लेनो कॉनकेव कौन सा होगा? ये, ये क्या हो गया? प्लेनो कॉनकेव, प्लेनो कॉनकेव। बात समझ में आई? अब ये देखो, ये दोनों का कर्व्ड है, ये भी कर्व्ड है और ये भी कर्व्ड है, लेकिन एक देखो, एक का कर्व कम है और एक का कर्व्ड ज्यादा। एक्चुअल में जो आप चश्मा लगाते हो ना, वो इस टाइप के होते हैं, जैसे है ना, जैसे नेगेटिव पावर का ये है, नेगेटिव पावर का ये और पॉजिटिव पावर का ये। जैसे अपन को जनरली छोटे बच्चों को या कम एज में, बूढ़े एज में खाली जाके क्या कौन सा पावर लगता है? जनरली पॉजिटिव, बाकी सबको क्या लगता है? नेगेटिव। नेगेटिव मतलब डाइवर्जिंग लेंस, जो रेस को क्या करते हैं? डाइवर्ज, ठीक है। ये सारे के सारे लेंस क्या होते हैं? कोने से मोटे होते हैं और बीच से क्या होते हैं? पतले। कोने से मोटे और बीच से पतले। बात समझ में आई? और जो ओल्ड एज में लगता है वो इस टाइप के होते हैं, बीच से मोटे और कोने से पतले। बात समझ में आई? अब इनका दोनों का रेडियस ऑफ कर्वेचर अलग है, इसलिए इनके अंदर पावर आती है। और ये अभी देखेंगे, इसी को बोलेंगे लेंस मेकर फॉर्मूला, जो अपन अभी अभी डिराइव करेंगे। लेंस मेकर फॉर्मूला और लेंस फॉर्मूला दोनों अपन डिराइव करेंगे। बात समझ में आई? पक्का? ठीक है, चलो तो पहले दोनों फॉर्मूला को डिराइव कर लेते हैं, बाद में फिर वो रेस के बारे में देखेंगे, है ना, कैसा क्या डाइवर्जिंग और कन्वर्जिंग है। चलो इधर देखो आगे। अब rules for ray diagram, rules for ray diagram. देखो मिरर में सिर्फ एक फोकस होता था, मिरर में सिर्फ एक फोकस होता था, और यहां पर लेंस में दो फोकस होते हैं। कितने फोकस होते हैं? दो। ठीक है, लेंस में आपके दो फोकस होंगे। जैसे मान लो ये है और ये, तो दोनों में क्या होगा, सारी पैरेलल रेज आ रही है जिस पॉइंट में मिल रही है, ये कहलाएगा सेकेंड प्रिंसिपल फोकस। क्या कहलाएगा?
सेकंड प्रिंसिपल फोकस। इसमें देखो सारी पैरेलल रेस आ रही है, ये डाइवर्ज कर देगा, दूर कर देगा, तो क्या लगेगा, सारी रेस कहां मिल रही है, यहां पर, तो ये होगा सेकंड प्रिंसिपल फोकस। कॉन्वेक्स में राइट में होता है, कॉन्केव में लेफ्ट में। और फर्स्ट प्रिंसिपल फोकस क्या होगा, इधर देखो फर्स्ट प्रिंसिपल फोकस, ये सब की डेफिनेशन अगली क्लास में मैं बोर्ड में लिख दूंगा, ठीक है। चलो, एक पॉइंट जहां से रेज निकले तो रिफ्लेक्शन के रिफ्रैक्शन के बाद क्या हो जाए, पैरेलल, उसको बोलते हैं फर्स्ट प्रिंसिपल फोकस। एक पॉइंट जिसके तरफ रेज आए तो रिफ्रैक्शन के बाद क्या हो जाए, पैरेलल, तो उस पॉइंट को बोलते हैं फर्स्ट प्रिंसिपल फोकस। याद रखना मिरर में सिर्फ एक फोकस होता है, लेकिन लेंस में दो फोकस होते हैं, फर्स्ट प्रिंसिपल फोकस और सेकंड। फर्स्ट प्रिंसिपल फोकस एक ऐसा पॉइंट है प्रिंसिपल एक्सिस में जहां से रेज निकले या जिसके तरफ रेज आए तो रिफ्रैक्शन के बाद क्या हो, पैरेलल। रिफ्रैक्शन के बाद क्या हो रही है, पैरेलल। और सेकंड प्रिंसिपल फोकस है जहां पर पहले अगर पैरेलल रेज आ रही है तो रिफ्रैक्शन के बाद जहां पर मिल रही है उसको बोल रहे हैं second principal focus. Is that clear? दोनों का डेफिनेशन मैं लिख दूंगा, फर्स्ट प्रिंसिपल फोकस और सेकंड प्रिंसिपल फोकस। ये सब टेंथ में था, अभी फिर से डाल दूंगा मैं पूरा। आगे बढ़े, अब रूल्स फॉर रे डायग्राम देखते हैं, ठीक है। तो क्या हो रहा है, इसमें भी देख लेते हैं तीनों और इसमें भी देख लेते हैं तीनों। पैरेलल रेज आ रही है तो वो कहां से जाएगी, second principal focus. First principal focus से कोई रेज आ रही है तो क्या हो जाएगी, पैरेलल। और ऑप्टिकल सेंटर, लेंस का जो सेंटर वाला पार्ट होता है उसको क्या बोलते हैं, ऑप्टिकल सेंटर। अगर यहां से कोई रेज आ रही है तो वो सीधी सीधी पार हो जाएगी। Is that clear? Same, अगर कोई रे पैरेलल आ रही है तो वो रिफ्रैक्ट हो जाएगी, ऐसा लगेगा कहां से जा रही है, सेकंड प्रिंसिपल फोकस से, सेकंड प्रिंसिपल फोकस। अगर फर्स्ट प्रिंसिपल फोकस की तरफ कोई रे आएगी तो क्या हो जाएगी, पैरेलल। और अगर ऑप्टिकल सेंटर से कोई रे जा रही है तो सीधी सीधी पार हो जाएगी, ठीक है, ठीक है।
Yes sir.
आगे बढ़े, रूल्स याद रहेंगे। पैरेलल रे फोकस से जाएगी, फोकस से जा रही है पैरेलल हो जाएगी, जो ऑप्टिकल सेंटर से जा रही है वो सीधी सीधी पार हो जाएगी। डन।
Yes sir.
चलो डेरिवेशन, अब डेरिवेशन थोड़ा बड़ा है, आज करें कि नहीं?
कर लो कर लो।
आपके पास आएगा तो कर लो मार्क बैठ इसको कंप्लीट कर लो उसके बाद
हाँ हाँ हाँ, एक डेरिवेशन कर लो।
आज वैसे भी ज़्यादा कोई डेरिवेशन नहीं है।
चलो जल्दी से कर लेते हैं, ठीक है। अब देखो यहां पर एक कॉन्सेप्ट याद रखना है, ये डेरिवेशन करने से पहले आपको क्या रखना है, एक कॉन्सेप्ट याद। जब भी मल्टीपल रिफ्लेक्शन होता था, ध्यान से सुनो, जब भी मल्टीपल कुछ भी हो, रिफ्लेक्शन हो चाहे रिफ्रैक्शन, ये बात याद रखना। मान लो जैसे मिरर है, उसमें क्या होता था, जैसे मान लो दो मिरर यहां और यहां लगे हुए हैं, तो कितने इमेज बनते थे, इन्फिनाइट इमेज बनते थे। कभी सैलून गए हो, आगे इमेज आगे मिरर पीछे मिरर, तो इन्फिनाइट इमेज बनती है एक के अंदर एक। वो किसके कारण बनती है, मल्टीपल रिफ्लेक्शन के कारण। अब मान लो यहां का कोई ऑब्जेक्ट है, तो यहां से रे टकराई, अब ये ऑब्जेक्ट यहां से ऐसे वापस गई है ना, तो इस ऑब्जेक्ट की इमेज यहां पर बनी, यहां पर कहीं पर, यहां पर ड्रॉ नहीं, यहां पर इतना मैं लिख नहीं पा रहा हूं, यहां पर बना दे रहा हूं एक बार। मान लो यहां से ऐसे रे गई ऐसे, तो यहां पर इमेज बनी कहीं पर, ये ऐसा लगा ना कि ये दोनों यहां से जा रही हैं। अब ये देखो सेकेंड रिफ्लेक्शन के लिए ये दोनों रेज हैं, और मैंने आपको पहले ही बताया था क्लास ट्वेल्थ में ऑब्जेक्ट और इमेज की डेफिनेशन। ऑब्जेक्ट इंसिडेंट रे जहां पर मिल रही है उसको क्या बोलते हैं, ऑब्जेक्ट। अब इस रिफ्लेक्शन के लिए, अब यहां पर जो रिफ्लेक्शन होने वाला है, ये तो दोनों रेज आती हुई है ना, अब ये इंसिडेंट रे कहां मिल रही है, यहां, तो ये क्या है, ऑब्जेक्ट। किसके लिए, इसके लिए। तो जो पहले का इमेज है, पहले रिफ्लेक्शन का इमेज है, वो दूसरे के लिए क्या है, ऑब्जेक्ट। सेम हमेशा याद रखना, जब भी मल्टीपल रिफ्लेक्शन हो या मल्टीपल रिफ्रैक्शन हो, हमेशा बात याद रखना, पहले के लिए जो इमेज है वो दूसरे के लिए क्या एक्ट करेगा, एज अ ऑब्जेक्ट। बस, और यही चीज अपन यहाँ पर डेरिवेशन में यूज करने वाले हैं, ठीक है। इसको मिटा देते हैं पूरे को, याद रहेगा, पहले के लिए रिफ्लेक्शन दूसरे के लिए, सॉरी पहले के लिए इमेज दूसरे के लिए, पहले के लिए इमेज दूसरे के लिए, हाँ, इज दैट क्लियर? चलो आप फटाफट करते हैं। जैसे मान लो ये लेंस ले लिए अपन, ठीक है, इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर R1, इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर R2, अंदर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू टू और बाहर का रिफ्रैक्ट, अंदर का refractive index mu lens L लिख देता हूं, और ये म्यू सराउंडिंग एस, ठीक है, ताकि कंफ्यूजन ना हो म्यू वन और म्यू टू लेने पे। अब देखो अब होगा क्या, रे यहां से गई, यहां पर रिफ्लेक्ट करेगी, तो ये हो सकता है ये रे जाके यहां पर मिलती, तो ये इंटरमीडिएट इमेज बनेगी। मतलब अगर ये सरफेस नहीं होता, पूरा म्यू टू होता, तो यहां पर इमेज बनती। अब ये ऑब्जेक्ट के लिए ये जो इमेज बनी, ये दूसरे रिफ्रैक्शन के लिए क्या होगा, ऑब्जेक्ट के जैसे काम करेगा। अब फाइनली ये फिर मुड़ के यहां पर बनी, तो फाइनल इमेज तो ये बनी, बट इंटरमीडिएट इमेज वहां बनी। इंटरमीडिएट इमेज वो कब बनती, अगर ये सरफेस यहां पर नहीं होता, पूरा का पूरा म्यू एल रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता, तो अगर यहां ऑब्जेक्ट होता तो यहां इमेज बनती। लेकिन हुआ क्या, फिर से रिफ्रैक्शन रिफ्रैक्शन हुआ, मीडियम चेंज हुआ, तो फिर लाइट बेंड हुई और फाइनल इमेज यहां पर बनी। तो बस ये याद रखना है, यहां पर सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ एक ही कॉन्सेप्ट है। क्या कॉन्सेप्ट है कि पहले रिफ्रैक्शन के लिए जो इमेज है वो दूसरे रिफ्रैक्शन के लिए क्या होगा, ऑब्जेक्ट। बात समझ में आई?
हाँ।
बस अब दोनों बार कर्व सरफेस से रिफ्लेक्शन हो रहा है तो फॉर्मूला लगा देंगे, डायरेक्ट फॉर्मूला निकाले ना रिफ्लेक्शन एट कर्व सरफेस, तो डायरेक्ट डायरेक्ट फॉर्मूला निकाल लगा देंगे, ठीक है। तो Refraction at first curved surface. मत लिखो, पहले देखो पूरा फर्स्ट कर्व्ड सरफेस। तो क्या लिखेंगे, रिफ्रैक्शन के बाद लाइट अंदर गई तो वहाँ का mu L upon V dash, इसको we dash बोल रहा हूं, ये जो बीच में इमेज बनी उसको we dash, ये जो फाइनल इमेज बनी इसको वी और ऑब्जेक्ट को यू। तो mu L upon V dash minus mu surrounding by U is equal to mu L minus mu S by R one. Formula लगा दिया, फॉर्मूला याद है? अभी ये आर वन है ना, ये रिफ्लेक्ट, ये कर्व्ड सरफेस का रेडियस ऑफ कर्वेचर। अब सेकेंड में लगाऊं refraction, refraction at second curved surface, ठीक है, एट सेकेंड कर्व्ड सरफेस। तो क्या होगा, अब यहां पर यही जो पहले वाली इमेज थी, अब क्या है, ऑब्जेक्ट, अब इमेज क्या है, ये वी। अब रिफ्लेक्शन के बाद लाइट यहां जा रही है बाहर, तो mu S upon V minus mu L upon V dash. अब ये यू है ना, पहले वाले के लिए जो इमेज वो दूसरे वाले के लिए, बस यही याद रखना है कॉन्सेप्ट और कुछ नहीं, ठीक है।
हाँ। ऑब्जेक्ट।
तो mu S by V minus mu L by V dash is equal to mu S minus mu L upon R two.
आठ।
अब दूसरे सरफेस से हो रहा है ना are to, बस अब इन दोनों में से अपन को क्या नहीं चाहिए, we dash नहीं चाहिए, तो यहां से we dash की वैल्यू उठा के mu L by V dash की वैल्यू यहां पर पुट कर दो, आ गया। पुट करें वैल्यू,
आठ दोनों।
करें क्या, हाँ ज्यादा बेटर है, दोनों इक्वेशन को मैं ऐड कर देता हूं, दोनों इक्वेशन को क्या करता हूं, add, adding both the equation one and two, adding both the equation, adding both the equation, दोनों इक्वेशन को अपन को क्या करना है, ऐड। अब दोनों इक्वेशन को जब आप ऐड करोगे तो ये तो कट जाएगा बेरहमी से, mu L by V dash ने mu dash by V dash को बेरहमी से मार डाला, क्या आया, mu S by V minus mu S by U is equal to mu L minus mu S by R one, add किए ना, हाँ, plus mu S minus mu L by R two आया।
हाँ।
अब थोड़ा सा इसको फॉर्मेटिंग और करनी है, बस क्या था डेरिवेशन में, दो बार रिफ्रैक्शन का फॉर्मूला लगाए और दोनों को आपस में ऐड कर दिए, बस अब थोड़ा सा फॉर्मेटिंग करना है। देखो इसमें से माइनस बाहर निकाल लूंगा तो ये भी mu L minus mu S बन जाएगा, फिर पूरा बाहर निकाल सकता हूं कॉमन, तो mu L minus mu S common निकाल लिया, निकाल लिया कॉमन, तो क्या बच गया, one by R one minus one by R two बच गया।
हम्म।
अब यहाँ से भी म्यू एस दोनों कॉमन है, निकाल के उधर भेज दूँ, क्या आ गया one by V minus one by U, आ गया फॉर्मूला।
हाँ। One by U.
अब देखो ध्यान से यहाँ पर, यहाँ से ध्यान से देखो, ठीक है, अगर ध्यान से देखो, अगर इस पूरे में u क्या हो, इंफिनिटी, अगर ऑब्जेक्ट इंफिनिटी में हो तो पैरेलल रेज आएँगी, और पैरेलल रेज कहां पर मिलेंगी, फोकस पे।
हाँ। पे।
मतलब अगर if u is infinity, if u is infinity then v will be f हो जाएगा।
हाँ।
पुट कर दूँ एफ इक्वेशन में, तो one by f minus one by infinity मतलब जीरो, वन बाई इंफिनिटी मतलब इज इक्वल टू, और mu L by mu S को मैं बोल रहा हूँ म्यू रिलेटिव, क्या बोल रहा हूँ, mu relative minus one into one by R one minus one by R two, मतलब ये वन बाई एफ का फॉर्मूला आ गया।
ज़ीरो। U relative. R two.
इसको बोलते हैं लेंस मेकर फॉर्मूला, क्या बोलते हैं, लेंस मेकर फॉर्मूला।
Maker.
और वन बाई एफ, अब ये पूरे की वैल्यू वन बाई एफ है, यहां पर पुट कर दूँगा तो क्या बन जाएगा, one by V minus one by U is equal to one by F. ये क्या आ गया आपका लेंस फॉर्मूला। मतलब एक साथ दो फॉर्मूले डेराइव होते हैं, लेंस मेकर फॉर्मूला भी और लेंस फॉर्मूला भी। इसी के साथ आज की क्लास करते हैं खत्म, लेकिन आपके लिए होमवर्क भी है, जितने भी आपके एग्जाम्पल क्वेश्चंस हैं 9.6, 9.7, ये सब आप करेंगे। पावर पढ़ेंगे अपन ये आगे नेक्स्ट क्लास में, है ना, पूरा मैं अपना पूरा डेरिवेशन हो गया। लास्ट सिक्स क्लास के बाद सेवेंथ क्लास में पूरा डेरिवेशन एक बार फिर से कर देंगे, पूरा का पूरा डेरिवेशन, ठीक है।
पूरा क्या?
चलो जितने डेरिवेशन है स्टार्टिंग से, चलो एंड करें क्लास को।
हाँ। वो क्लास
Thank you, tata, bye bye, take care.